नमस्कार, स्वागत है आपका MPTak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। यूं तो कांग्रेस एक जो प्रमुख विपक्षी दल है मध्य प्रदेश में, वो लगातार सत्तारूढ़ दल पर हमलावर रहता है। भारतीय जनता पार्टी को कोरोना में जो अव्यवस्थाएं रही हैं उसकी वजह से लगातार निशाने पे भी लेता रहता है। लेकिन बीच-बीच में सत्तारूढ़ दल और विपक्षी दल दोनों आपस में मिलकर इस महामारी से लड़ने के लिए एकजुट होते भी दिखते हैं। ये बेहद ही अनूठी और शानदार पहल होती है जो एक बार फिर से मध्य प्रदेश में देखने को मिली है, जहां पर प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ से फोन पर चर्चा कर मध्य प्रदेश में कोरोना की स्थितियों से अवगत कराया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को बताया कि मध्य प्रदेश में पॉजिटिविटी रेट लगातार नीचे जा रहा है, संक्रमितों का ग्राफ नीचे की ओर जा रहा है, कुल एक्टिव केस भी लगातार कम हो रहे हैं और मरने वालों का आंकड़ा भी नीचे जा रहा है। इसके साथ ही वैक्सीनेशन की क्या स्थिति है, इसके बारे में भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कमलनाथ को बताया है। इस बीच में बतौर विपक्ष के नेता कमलनाथ ने भी अपनी तरफ से कई सुझाव मुख्यमंत्री को दिए हैं। उन्होंने कहा है कि शहरों के बाद अब ग्रामीण इलाकों में कोरोना फैलता दिख रहा है, इसके लिए सरकार को इंतजामात कर लेने चाहिए। खासतौर से ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं की बेहद कमी होती है। समय रहते अगर उसे व्यवस्थित कर लिया जाता है, मजबूत कर लिया जाता है, तो जैसे हालात अप्रैल के महीने में शहरों में देखने को मिले, कम से कम गांवों में वो स्थिति ना दोहराई जा सके। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने यह भी सुझाव दिया कि ग्रामीण इलाकों में दवाइयों की, चिकित्सीय उपकरणों की बेहद ज्यादा कमी रहती है, जितने जल्दी हो सके उसे दूर किया जाए। इसके अलावा शिवराज सिंह चौहान ने कमलनाथ को मध्य प्रदेश में फैलते ब्लैक फंगस की भी जानकारी दी। कमलनाथ ने कहा है कि ब्लैक फंगस जिस तेजी से मध्य प्रदेश में बढ़ रहा है, जरूरत है कि इस बीमारी के इलाज के लिए जिन दवाओं की जरूरत हो रही है उसकी कालाबाजारी न शुरू हो पाए, जैसे कि अभी कोरोना काल में देखने को मिली थी रेमडेसिविर इंजेक्शन या फिर कोरोना के इलाज के लिए जरूरी दवाइयों और इंजेक्शन की जो कालाबाजारी हुई, उसको देखते हुए अब सरकार को यह पहले से ही तय कर लेना चाहिए कि कम से कम ब्लैक फंगस के इलाज के लिए जिन दवाइयों और इंजेक्शन की जरूरत है वो बाजार से गायब ना हो, उनकी कीमतें ना बढ़े, उनकी कालाबाजारी ना हो। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस कोरोना काल में एक दूसरे पर जमकर हमलावर तो रहते हैं, कीचड़ भी उछालते हैं, लेकिन बात जब इस बीमारी से एक साथ लड़ने की हो तो उसमें मध्य प्रदेश के नेता पीछे नहीं हटते। इससे पहले भी पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और शिवराज सिंह चौहान के बीच फोन पर कोरोना को लेकर के बातचीत हो चुकी है। उन्होंने प्रदेश की स्थिति से अवगत कराया था। एक बार फिर से मुख्यमंत्री ने नेता प्रतिपक्ष जो हैं, एक तरीके से देखा जाए कमलनाथ जो प्रदेश अध्यक्ष भी हैं कांग्रेस के, उनको मध्य प्रदेश में कोरोना की स्थिति से अवगत कराया है और साथ ही में उनकी राय भी ली है।